गर को डेकोर करने का सबसे आसान और सस्ता तरीका है कि आप प्लांट्स लगा लीजे और अपने घर को खुशुरत बना लीजे उसमें भी सबसे जादा जो सस्ता है वो है मनी प्लांट जो फ्री में भी मिल जाता है आज की वीडियो में मैं आपके साथ share करूंगी मनी प्लांट के ऐसे चार आइडिया जिससे आप अपने घर को डेकॉर कर सकते हैं और जो मनी प्लांट है उसे बूशी बना सकते हैं तो चलिए one by one मैं आपके साथ share करती हूँ सारे आइडियास को फर्स्ट आइडिया के लिए देखे मैंने ये मनी प्लांट की जो एक कटिंग है वो ली है और इससे हम सारी छोटी-छोटी कटिंग को अलग कर लेंगे यानि जितनी नोट्स हैं यहां से आप इस तरह से कट लगाईए 45 डिगरी का और आराम से ये कट हो जाएगी जो एक्स्टर स्टेंट है उसे आप काट कर अलग कर दीजिए और इस तरह से हमें बहुत सारी छोटी-छोटी कटिंग लेनी हैं जिनका हम आगे यूज़ करने वाले हैं देखें ये मैंने जो सीलिंग फैन होता है उसका जो नीचे वाला पार्ट होता है वो लिया है इसी का मैं आज यूज़ करने वाली हूँ और जो हमारा फर्स आइडिया है वो इसे से किरेट होने वाला है तो जितनी हमने कटिंग्स ली थी इस तरह से हम इसमें चारो तरफ पहला लेंगे बिल्कुर एक दूसरे से सटा के हमें इने लगाना है और देखे आराम से देखने से समझ में आ रही हैं इस तरह से चारो तरफ इने रखेंगे और उसके बाद जितनी भी इनकी जड़े हैं उसे हम मिट्टी से अच्छे से दबा देंगे देखे ये सिर्फ गार और रियरी हो जाएगे तो उसके पार जितनी भी जड़े हमें दिखाई दे रही है उसे हम फिर से दबा देंगे मिट्टी के साथ और फिर इसके ऊपर एक लेयर फिर से तयार करेंगे और इसी तरह से हमें ये तब तक बनाना है जब तक ये पूरी तरह से ढख नहीं जाता तो देखे जब हम इसे चारों तरह से ढख लेंगे तो बीच में थोड़ा सा स्पेस रह जाएगा, उसे हम इस तरह से चार पांच पतियां इखटी लेंगे और उसके बाद इसे बीच में से अच्छे से कवर कर देंगे और देखे इस तरह से हमारा जो पहला आईडिया है वो इसका final look कुछ ऐसा है, भड़ने के बाद जब ये hang हो जाएगी तो देखे आराम से इसे मैं hang कर सकती हूँ और ये इतनी खुबसर लगने वाली है कि मैं क्या बताऊं। यहां से drainage hole है उसे आप इसे बंद कर लिजे और जो भी आपका port है उसमें इसे fit कीजे और मिट्टी से इसे अच्छे से set कर लिजे ताकि ये बिल्कुल नहीं ले। मैं यहां पर tie कर लूँगी जूट rope की help से बहुत आराम से ये काम हो जाता है आप चाहें तो इसे इसके अंदर fit करने से पहले यानि जो हमारा ये port है इसके अंदर wire को लगाने से पहले भी इसे आप इस तरह से लगा सकते हैं। उसके बाद धीरे-धीरे से इस तरह से fabric को पकड़ते रहें और देखे मैंने ये pin ली है, clip ली है जिससे हम कपड़ा सुखाते हैं वो इससे ये आराम से यहां attach हो जाएगी। अब मुझे क्या होगा ये थोड़ा सा फायदा हो जाएगा कि मैं आराम से इसके उपर जो जूट रोप है उसे लपेट सकती हूँ और इस तरह से मैंने चारो तरफ जूट रोप को लपेट लिया है और लपेटने के बाद देखे ये कुछ इस तरह का दिख रहा है तो चलि देखे इसके बाद क्या करना है बस इसे चारो तरफ लपेट देना है एक साइड से दूसी साइड और दूसी साइड से दूसी साइड यानि आमने सामने हमें इससे लपेटना है और जहां लगे कि हमारी जो एक कटिंग है वो खतम हो गई है आप इस तरह से टाई कर सकते हैं किसी भी जूट जो रोप है उसकी हेल्प से अब आराम से ये लपेट दी है मैंने इसके उपर और देखे जो फैबरिक मैंने इसके उपर लगाया था जूट का उससे ये फायदा होगा कि ये आराम से इसकी जड़े हैं उसे hold कर लेगा और इसे फैलने में और grow करने में help करेगा अगर आप इस तरह से जूट का जो fabric है उसका use करते हैं आप उसके अंदर कोकोपीट भरके भी इसके उपर लपेट सकते हैं ताकि ये जल्दी grow हो और एकदम बुशी बन जाए तो हमारा जो second idea था वो भी ready हो गया है और देखे पूरा होने के बाद मैंने क्या किया है नीचे से थोड़ा सा बुशी बनाने के लिए थोड़ी सी cutting ली है और इस तरह से मैंने दोनों तरफ लगा दी है इससे क्या होगा कि ये देखने में खुबसूरत लगेगा और थोड़ा जल्दी ग्रो हो जाएगा तो अब इसका final look मैं आपको दिखाती हूँ और बनने के बाद ये कुछ acid लग रहा है थर्ड idea के लिए देखिए मैंने मेरे पास एक पुरानी कड़ाई थी non-stick लेकिन बिल्कुल खराब हो गई थी मैंने इसे paint कर लिया है golden paint से लेकिन इसकी जो clip है वो मुझे delete हो गई है लेकिन देखने से आपको ये समझ में ही आ रही होगी और मैंने इसके अंदर छोटी-छोटी से इस तरह से cutting लगा दी है और इसको मैंने इतना भर दिया है कि एकदम बुशी हो गया है क्योंकि जहां पर handle थे जब मैंने वो handle remove किये तो वहां पर दो hole भी हो गए है तो अराम से अभी ये hang भी हो सकती है तो इस तरह की अगर कोई पुरानी कडाई है आप भी उसे use कर सकते हैं अपने घर में अपने घर को डेकोर करने के लिए तो इसका final look कुछ ऐसा आया है और बनने के बाद ये बहुत सुन्दर लगा है इसे अराम से आप hang भी कर सकते हैं और चाहें तो center table के उपर भी रख सकते हैं ये है fourth idea जो मेरा favorite है इसमें steel की जो wire है उसी का मैंने use किया है और देखे टावर की तरह मैंने इसे fold कर लिया है नीचे के सिरे को उपर की तरफ और उपर के सिरे को नीचे की तरफ इस तरह से band किया है ताकि ये आराम से जो हमारा port है उसके अंदर fit हो जाए इसके जो height है आप अपने हिसाब से रख सकते हैं उसके बाद मैंने एक bamboo stick ली है और देखे नीचे का जो सिरा मैंने मोडा था उपर की तरफ उसमें मैंने फसा लिया अब जो उपर का रखा था इसमें मैंने फसा लिया अब आपको समझ में ही आया होगा कि इसको मैंने क्यों बैंड किया था अब ये बिल्कुल नहीं हिलने वाला है इसके बाद जो drainage hole है उसे बंद कर लेंगे और आराम से इसे इसके अंदर fit कर लेंगे अब इसके थोड़े से जो हिस्से है wire के इसे हम दबा देंगे मिट्टी से ताकि ये बिल्कुल नहीं ले और मिट्टी को बहुत दबा दबा के भढ़ना है ताकि जब बाद में ये जो हमारी money plant है इसके उपर बढ़ने लगे तो ये बिल्कुल भी इधर उधर ना मुड़े तो अच्छे से दबा दबा के मिट्टी को भढ़ लेना है और देखिए बढ़ने के बाद जिस तरह का जूट फैब्रिक हमने जो हमारा आइडिया था उसमें यूज किया था से उसी तरीके से इसे भी हम cover कर लेंगे आप चाहें तो आप इसे इसमें लगाने से पहले यानि पोर्ट में रखने से पहले भी cover कर सकते हैं और या मेरी तरह इस तरह से बाद में भी cover कर सकते हैं ये totally choice आपकी है अराम से मैंने देखिए इसे इसके उपर cover कर लिया है और बहुत easily cover हो जाता है बनने के बाद ये कुछ इस तरह का दिख रहा है अब ये मैंने थोड़ी सी cutting ली है money plant की मेरे पास ये जो cutting बची थी ये कुछ छोटी है अगर आप इस तरह का idea create करते हैं तो थोड़ी सी लंबी cutting लीजिएगा और देखे इस तरह से हम एक दूसरे के उपर इन्हें लपेट देंगे और जहां लगे कि हमारी जो cutting है वो खतम हो गई है वहाँ आप जो हमारा एक धागा है उसका भी use कर सकते हैं या मेरी तरह जूट जो रोप होती है उससे भी इसे tie कर सकते हैं और नीचे से इसे बुशी बनाने के लिए मैंने ये थोड़ी थोड़ी cutting ली है और इन्हें भी मैं मिट्टी में इस तरह से दबा दूँगी और उसके बाद ये बनने के बाद जब पूरी तरह से फैल जाएगा बढ़ जाएगा तो ये बहुत सुन्दर दिखने वाला है और आने वाली वीडियो में जैसे ही इसकी growth होगी मैं आपके साथ जरूर से share करूँगी और ये तो मेरा favorite था मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया क्योंकि जब ये बढ़ जाएगा तो ये बहुत खुबसूरत लगेगा अब उपर के साइड मैं इसमें थोड़ी सी कोकोपी डाल दी है और देखें ये कितना खुबसूरत लग रहा है तो दोस्तो आज के लिए था इतना ही अगर आपको कोई भी आइडिया पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब कीजिएगा और कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा के आपको कोई सा आइडिया सबसे ज़्यादा पसंद आया बहुत जल्दी मुलाकात होगी आपसे किसी और नई इंटरस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए ओके फ्रेंस थैंक यू एंड बब बाई